बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube family members. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, हंसते मुस्कुराते होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भिंडी गोश्त की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाएगी, झटपट और बहुत मज़ेदार रेसिपी बनती है। बहुत से घरों में बच्चे भिंडी नहीं खाते और कुछ बड़े भी जो होते हैं उनको पसंद नहीं होती, मगर अगर आप मेरी रेसिपी को फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आपके बच्चे बड़े सब बहुत मज़े से और बहुत शौक़ से भिंडी खाएंगे। आप इसको पंजाबी रोटी, पठानी रोटी, नान के साथ सर्व कर सकते हैं। इवन कि आप वाइट राइस के साथ भी इसको सर्व करें तो बहुत मज़े की लगेगी। मेरे स्टाइल में भिंडी गोश्त बनाने के लिए आपको कोई एक्स्ट्रा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। घर के मसाला जात और घर की आम चीज़ें जो हम भिंडी या कोई भी सब्ज़ी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, सेम वही चीज़ें इस्तेमाल होंगी। तो चलते हैं, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने थोड़े से इंग्रेडिएंट्स लिए हैं, देख लें, सेम वही इंग्रेडिएंट है जो कि घरों में यूज़ होते हैं आम। अगर आप भिंडी बनाएंगे तो आप यही सब कुछ ऐड करेंगे। कोई भी चीज़ मैंने एक्स्ट्रा नहीं ली, तो हम इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक किलो प्याज लिया है, तो उसको मैंने स्लाइस में कटिंग कर लिया है। आप चाहें तो इसको चॉप कर लें, चॉपर में डालकर इसको चॉप कर लें अगर आपको ज़्यादा लगे। और मैंने यहाँ पे तकरीबन एक किलो ही भिंडी ली है। तो भिंडी को जो है वो मैंने एक थोड़े डिफरेंट स्टाइल में काटा है, डिफरेंट यानी कि मैंने इसको बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में, पीसेस में काटा है। तो आप भी अगर घर में कुछ बच्चे नहीं भिंडी खाते शौक़ से, तो आप इस तरह से भिंडी को कटिंग करें और इस तरह से बच्चों को बनाकर खिलाएं, तो आपके बच्चों को पता ही नहीं चलेगा कि आपने भिंडी बनाई हुई है। तो आप इसके देख सकते हैं कि मैंने कितने छोटे छोटे पीसीस किए हुए हैं। तो आप भी इतने ही छोटे छोटे पीसीस करिएगा भिंडी के। मैंने तकरीबन एक किलो ही भिंडी ली है और तकरीबन एक किलो ही मैंने इसमें प्याज लिया है। और एक किलो जो है वो मैंने गोश्त लिया है, बीफ लिया है, यानी कि बड़ा गोश्त है। तो बड़े गोश्त की स्मेल मुझे जो है वो नहीं पसंद होती, तो इसलिए मैंने इसको ना थोड़ा सा पानी डालकर एक से दो उबाल आए हैं तो मैंने इसका पानी जो है वो गिरा दिया है। मैंने इसको फुल कुक नहीं किया, मैंने जस्ट गोश्त को थोड़ा सा पानी डालकर एक से दो बॉयल आए हैं तो वो पानी जो है वो मैंने वेस्ट कर दिया, इसको निकाल दिया है। तो इसको मैंने अच्छी तरह से वाश कर लिया है। तो ये इसलिए गोश्त जो है वो इस तरह से लग रहा है। तो यहाँ पे मैंने अदरक लिया है, तकरीबन चार इंच का टुकड़ा लिया था। जैसे आम हम घरों में खाना बनाते हैं तो जितने हम मसाला डालते हैं आप उसी तरह से डालें। तकरीबन पाँच से छः मैंने हरी मिर्चें ली हैं, एक लहसुन का पीस लिया और तकरीबन तीन मैंने लार्ज साइज़ के जो है वो टमाटर लिए हैं और एक मैंने लीमू लिया है। आप दो भी कर सकते हैं क्योंकि लीमू जो है ना वो उसका टेस्ट भिंडी में बहुत मज़े का आता है।
बहुत ज़्यादा स्पाइसेस नहीं लिए, वही आम से मसाला जाते हैं। ये मैंने नमक लिया है एक चम्मच, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कम ज़्यादा स्पाइसेस को, इंग्रेडिएंट को कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर लिया है और तकरीबन आधा चम्मच मैंने हल्दी ली है और आधा चम्मच यहाँ पे मैंने गरम मसाला लिया है और एक चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर लिया है। ये वैसे मेरे पास वाइट पेपर है, सफ़ेद मिर्च है, आप चाहें तो काली मिर्च भी डाल सकते हैं। तो गरम मसाला और वाइट पेपर पाउडर जो है वो हम लास्ट में ऐड करेंगे, हमने स्टार्ट में ऐड नहीं करनी। तो यहाँ पर मैंने प्रेशर कुकर लिया है क्योंकि गोश्त है, इसको गलने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसलिए मैंने कहा प्रेशर हम लगा देते हैं, इसको 10 से 15 मिनट लगाएंगे। प्रेशर में मैंने गोश्त डाल दिया है, प्याज डाल दिया है, लहसुन, अदरक, टमाटर, हरी मिर्चों का मैंने पेस्ट बना लिया है। और ये लहसुन सॉरी हमने गरम मसाला और सफ़ेद मिर्च को साइड पे कर लिया और नमक, लाल मिर्च और हल्दी इसमें सिर्फ ऐड किया है। और यहाँ पे एक साइड पे मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें हम भिंडियों को डालेंगे और थोड़ा सा ऑयल इसमें ऐड करेंगे। तकरीबन हम इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं ऐड करेंगे क्योंकि हमने इनको डीप फ्राई नहीं करना, शैलो फ्राई करना है हल्का फुल्का सा। और ये एक मेन टिप आप समझ लें कि आपने जब भिंडियों को फ्राई करना है तो इसमें तकरीबन एक किलो भिंडी थी मैंने इसमें, तो मैंने हाफ़ टी स्पून इसमें नमक ऐड किया है। इससे जो भिंडी होती है ना वो बहुत सॉफ्ट हो जाती है और बहुत मज़े की लगती है। तो आप इस तरह से एक मरतबा मेरी रेसिपी को फॉलो करते हुए एक मरतबा ज़रूर आप भिंडी ट्राई करें। आप इसी रेसिपी को फॉलो करते हुए आप बीफ नहीं ऐड करना चाहते तो आप चिकन भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि चिकन मोस्टली घरों में ज़्यादा खाया जाता है बीफ की निस्बत। तो मैंने पहले चिकन भिंडी की भी रेसिपी अपलोड की है, वो मेरे चैनल पर है, अगर आप चाहें तो आप वो भी विज़िट कर सकते हैं। मेथड सेम है, बस वो बीफ की जगह पे चिकन है। तो ये साइड पर कर दिया है हमने जी भिंडियों को, वो फ्राई हो रही हैं एक साइड पे। तो दूसरी साइड पे हमने जो बीफ था हमारा उसको हमने तकरीबन पंद्रह मिनट हमने उसको प्रेशर लगाया है। तो ये देखें, इसकी लुक देखें, इसमें थोड़ा सा पानी जैसे रह जाता है ना, तो वो पानी मैंने साइड पे निकाल लिया था। अगर आप चाहें तो आप उसको बिल्कुल ड्राई कर सकते हैं, क्योंकि जब हम प्रेशर लगाते हैं तो पानी थोड़ा सा बच जाता है। तो अगर तो आपके पास टाइम है तो आप उस पानी को सुखा लें, और अगर आपको बाज़ टाइम होता है ना कि खाने में देर हो रही होती है तो आप पानी को जो है ना वो ऊपर से उतार लिया करें। और जब अच्छी तरह से आप अपना सालन भून लेती हैं तो उसके बाद हम जो नॉर्मल टैप वाटर ऐड करते हैं तो आप उसी पानी को, उसी यखनी को जो भी होता है उसको आप ऐड कर लें। तो इससे क्या होता है, इससे टाइम की भी बचत हो जाती है और आसानी के साथ जो है वो हम उसी पानी को रीयूज़ कर लेते हैं।
तो ये देखें, इसमें जो थोड़ा बहुत पानी रह गया था मैंने उसको सुखा लिया है अच्छी तरह से। तो अब देखें, जब पानी अच्छी तरह से सूख जाएगा तब हमने एक से दो मिनट इसको भून के अच्छी तरह से हिला के तो फिर हमने इसमें घी ऐड करना है। घी भी आप अपने हिसाब से जितना आप हंडिया में डालते हैं आप उस हिसाब से घी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे तीन चम्मच जो है, तीन बड़े चम्मच वो घी ऐड किया है। घी डालने के बाद इसको मीडियम फ्लेम पर ही हम इसको अच्छी तरह से भूनेंगे। खाने का जो सही टेस्ट होता है ना वो इसी स्टेज पे सही से ना इन्हेंस होता है। इसको भूना करें अच्छी तरह से। तो घी डालने के बाद हम इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छी तरह से भूनेंगे। तकरीबन 10 से 15 मिनट हम इसको अच्छी तरह भूनेंगे और वक्तन फ़वक्तन इसमें हम चम्मच चलाते रहेंगे ताकि जो सालन है वो नीचे ना लग जाए। तकरीबन पाँच मिनट हो गए हैं तो आप इसकी लुक देख सकते हैं। अभी अच्छी तरह से ऑयल जो है वो सेपरेट नहीं हुआ, तो हम इसको थोड़ी देर और अच्छी तरह भूनेंगे ताकि घी जो है वो अच्छी तरह से अलग हो जाए और सालन जो है वो अच्छी तरह से भून जाए हमारा। दूसरी तरफ हमारी जो भिंडियाँ हैं ना वो एक साइड पे फ्राई हो रही हैं। तो जी हमारी जो भिंडियाँ हैं वो फ्राई हो गई थी, तो सालन हमारा जो है वो भून चुका था। तो हमने भिंडियों को जो है वो इस ग्रेवी में ऐड कर लिया है। अब देखें प्याज बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा, बिल्कुल ऐसे जैसे हमने ना वो बीफ कढ़ाई बनाई है, जैसे गोश्त का मसाला बना लेते हैं ना, इस तरह से आपने प्याज को कर लेना है। और जो भिंडी है हमने वो पहले ही बहुत छोटे साइज़ में कटिंग की थी, उसको फ्राई किया है और साथ में हमने उसमें नमक ऐड किया है, जिसकी वजह से वो बहुत उसका टेस्ट भी क्रिस्पी सा हो गया है और वो बहुत सॉफ्ट हो गई। तो अब भिंडियों को जब हमने गोश्त में ऐड कर लेना है तो हम हमने बहुत ज़्यादा इसको कुक नहीं करना, हमने इसको तकरीबन चार से पाँच मिनट तक टोटली कुक करना है, क्योंकि भिंडी जो है वो तकरीबन 90 टू 95 परसेंट तक हमने फ्राई कर ली थी। और जो हमारा सालन था वो भी तकरीबन अच्छी तरह से हमने भून लिया था, वो भी तकरीबन आलमोस्ट डन था। अगर तो आप इसका पानी निकालते हैं तो जब हम प्रेशर कुकर से निकालते हैं अगर पानी बच जाए तो मसाले को अच्छी तरह भून के उसमें पानी ऐड कर लें और फिर पानी को जो है ना वो आप अच्छी तरह से फिर से ड्राई कर लें। तो यहाँ पे मैंने इसको दो से तीन मिनट के लिए ना कवर कर दिया है।
ताकि जो मसाले सारे हैं ना वो भिंडी के अंदर उसका टेस्ट अच्छी तरह से रच जाए, क्योंकि हमने भिंडी को अलग से फ्राई किया था। तो हमने इसको मिक्स करना है। अब चार से पाँच मिनट के लिए हमने टोटल इसको कुक करना है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से भिंडी और गोश्त है वो मिक्स हो गए हैं और ये बहुत ही ये मज़े की रेसिपी बनती है। अब यहाँ पर हम गरम मसाला और वाइट पेपर जो हमने साइड पर कर ली थी वो हम इसमें ऐड करेंगे। मेरे पास वाइट पेपर थी, मैंने वो ऐड की है। आप चाहें तो ब्लैक पेपर यूज़ करें। यहाँ पे मैं एक लेमन मैंने जो रखा हुआ था साइड पे वो स्क्वीज़ किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली दो लेमन भी ऐड कर सकते हैं। तो आपने ये बिल्कुल लास्ट में ऐड करना है और हमने इसको बस एक मरतबा हिलाना है, उसकी फ्लेम ऑफ कर देनी है। इसके लेमन से इसका टेस्ट इस कदर यम्मी और मज़े का हो जाता है, आप खुद हैरान रह जाएंगे। बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे आप बाज़ार से लेकर आए हैं। तो बस अब हम इसको एक से दो मिनट इसी तरह से मिक्स करेंगे ताकि लेमन का टेस्ट जो है वो अच्छी तरह से पूरे सालन में जो है वो मिक्स हो जाए। तो लास्ट में मैंने इसमें कसूरी मेथी जो है वो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में बनाकर मैंने रखी हुई है। वो थोड़ी मोटी होती है ना, दरदरी सी, तो मैंने उसको और ज़्यादा अच्छी तरह से पीस के ना ग्राइंडर में डाल कर उसको पीस लिया था। तो थोड़ा सा पाउडर फॉर्म में इसकी खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो सब्जियों में ये ज़रूर यूज़ किया करें क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा इसका टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। आप चाहें तो हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं, वो ऊपर से आप स्प्रिंकल कर दें। तो जी ये हमारी फ़ाइनल लुक है bhindi gosht की। आपको ये रेसिपी कैसी लगी और क्या आपको मुश्किल तो नहीं लगी, आसान लगी? आप इसको एक मरतबा ज़रूर ट्राई करें और फिर कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपके घर वालों को ये रेसिपी पसंद आई, अगर आपने बनाई तो क्या सबको पसंद आई। ये रेसिपी स्पेशल मेरी सास की रेसिपी है, वो इस तरह से भिंडी चिकन या bhindi gosht बनाती हैं तो सब बहुत पसंद करते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ आज मैं शेयर करूं, क्योंकि हमारे तो जो नहीं भी खाते ना वो इस तरीके से अगर भिंडी बनी हो तो सब बहुत प्लेटें साफ़ कर जाते हैं, बहुत पसंद करते हैं। तो मैंने सोचा बहुत से लोग होते हैं, बच्चे होते हैं जो भिंडी नहीं इस तरह से खाते, तो आप ऐसे ट्राई करें तो इंशाल्लाह सबको बहुत पसंद आएगी। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं।
तो जी मिलते हैं नेक्स्ट मज़ीद किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।